तो हेलो गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा चर्चा का विषय है metabolism. तो आप metabolism से क्या समझते हैं कि जैसे अगर किसी ट्वेल्थ क्लास के बच्चे से पूछा जाए कि what do you understand by metabolism, तो फिर वो दो चीज़ें बताता है कि पहला क्या होता है हमारा catabolism एंड दूसरा क्या बताता है वो एनाबॉलिज्म। तो catabolism में क्या होता था हमारा ब्रेक होता था, है ना, प्रोटीन मॉलिक्यूल से क्या बनता था हमारा अमाइनो एसिड बनता था। एंड एनाबॉलिज्म में क्या होता था हमारा छोटे छोटे अमाइनो एसिड से मिलकर के प्रोटीन मॉलिक्यूल बनता था। लेकिन फार्माकोकाइनेटिक्स में क्या metabolism का अलग महत्व है एंड metabolism अलग है। तो फिर वो अब समझते हैं वो क्या है कि metabolism का दूसरा नाम है हमारा Biotransformation. तो what do you understand by biotransformation? ये एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ये आपको पाँच नंबर में बिल्कुल पूछा जाने वाला क्वेश्चन है कि इसमें क्या होता है कि केमिकल अल्टरेशन होता है। किसका केमिकल अल्टरेशन होता है? ड्रग का। कहाँ पर? हमारे बॉडी में, जिससे कि जो ड्रग हमारे क्या होते हैं लिपिड सॉल्युबल ड्रग्स होते हैं, उनको क्या कर देता है वो पोलर यानी लिपिड इनसॉल्युबल मतलब water सॉल्युबल ड्रग में क्या करता है वो कन्वर्ट कर देता है। उससे क्या होता है वो आसानी से हमारी बॉडी से एक्सक्रीट आउट हो सके और वो रीअब्जॉर्ब ना हो हमारे किडनी के ट्यूब्यूल्स में। तो Biotransformation यानी metabolism में क्या होता है कि जैसे अगर हमारा लिपिड सॉल्युबल ड्रग है, लिपिड सॉल्युबल ड्रग हम लोग क्यों लेते हैं? ताकि वो आसानी से हमारे सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर पाए, है ना, ताकि वो आसानी से हमारे सेल मेम्ब्रेन को क्रॉस कर पाए। तो Biotransformation में क्या होता है, लिपिड सॉल्युबल ड्रग से कहाँ water सॉल्युबल ड्रग्स में कन्वर्ट करना है। क्यों? ताकि वो आसानी से एक्सक्रीट आउट हो सके। क्यों? क्योंकि उसको ब्लड में रखना ज़रूरी नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर उसको कॉन्सेंट्रेशन हमारे ब्लड में ज़्यादा हो जाएगा तो उससे क्या हो सकती है, टॉक्सिसिटी हो सकती है उस ड्रग की हमारे बॉडी के अंदर। तो Biotransformation में क्या होता है कि कन्वर्जेशन होता है, ठीक है, ट्रांसफॉर्मेशन मीन्स ट्रांसफॉर्म हो रहा है, ओके। किसका? अगर लिपिड सॉल्युबल ड्रग है उसका किसमें ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है, लिपिड इनसॉल्युबल यानी water सॉल्युबल ड्रग्स में उसका ट्रांसफॉर्मेशन होता है। और क्यों होता है ऐसा? ताकि वो हमारे रीनल ट्यूब्यूल्स में रीअब्जॉर्ब ना हो पाए, मतलब रीनल ट्यूब्यूल्स से रीअब्जॉर्ब होंगे तो फिर रीनल ट्यूब्यूल्स क्या होता है, पहले ये देखिए जो हमारा किडनी है, तो ये अपना किडनी का ग्लोमेरुलर हिस्सा है एंड यहाँ पर आता है एक ट्यूब्यूल, ओके। तो यहाँ पर क्या होता है ना, रीअब्जॉर्प्शन होता है। तो फिर अगर लिपिड सॉल्युबल ड्रग होगा तो वापस से ये मेम्ब्रेन को क्रॉस करके कहाँ चला जाएगा, हमारे ब्लड में। और अगर water सॉल्युबल ड्रग्स होगा तो फिर हमारा क्या होगा, एक्सक्रीट आउट हो जाएगा, ओके। तो इस वजह से हमारा Biotransformation का प्रोसेस चलता है। एंड वैसे मैकेनिज्म जो मेटाबोलाइज करते हैं ड्रग्स को, वो ऐसा इसलिए बनाया गया है इन तरह के मैकेनिज्म्स को ताकि हमारे बॉडी में टॉक्सिसिटी ना क्रिएट हो सके। क्यों? ड्रग्स की वजह से क्या होती थी? टॉक्सिसिटी होती थी, है ना, कॉन्सेंट्रेशन बढ़ता था ड्रग का बॉडी ब्लड में, excess of everything is bad होता है, है ना। तो फिर ये हुआ हमारा इसका डेफिनेशन जो कि पाँच नंबर के हिसाब से इनफ है। एंड आगे हम करेंगे कि Biotransformation से क्या-क्या होता है। Biotransformation से क्या होता है? पहला इनएक्टिवेशन, दूसरा active metabolite from an active drug बनता है। एक्टिव ड्रग से क्या बन जाएगा? एक्टिव मेटाबोलाइट बनेगा। और इनएक्टिव ड्रग का क्या हो जाएगा? एक्टिवेशन। तो चलिए एक एक करके हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। तो पहला क्या है हमारा? इनएक्टिवेशन। तो इनएक्टिवेशन में क्या हो रहा है कि हमारे जो ड्रग्स हैं वो एक्टिव फॉर्म में होंगे पहले से मौजूद, और उनको क्या हो जाएगा हमारे किडनी में, हमारे लीवर में, ये सारी जगह पर जहाँ पर हमारा क्या होता है Biotransformation होता है, जहाँ पर क्या होता है हमारा, अ, ड्रग का metabolism होता है। और देख लीजिए एक पॉइंट क्या है कि हमारा जो ड्रग का metabolism का प्राइमरी साइट है वो क्या है? सबसे इंपॉर्टेंट लीवर। और लीवर ही क्या है हमारा लार्जेस्ट ऑर्गन है, लार्जेस्ट ऑर्गन है लीवर भी। एंड और कहाँ कहाँ पर metabolism हो सकता है? किडनी में हो सकता है, इंटेस्टाइन में हो सकता है, लंग्स में हो सकता है, प्लाज्मा में हो सकता है, बट सबसे ज़्यादा metabolism हमारा लीवर में ही होता है। तो फिर हमारा क्या था आगे कि ड्रग्स जो है वो उन अगर एक्टिव फॉर्म में रहेंगे तो फिर उनको किस फॉर्म में कन्वर्ट कर देगा? इनएक्टिव फॉर्म में या फिर लेस एक्टिव फॉर्म में। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं क्या? इनएक्टिवेशन। मतलब इनएक्टिवेशन मतलब पहले से क्या है वो एक्टिव है और फिर उसको किसमें कन्वर्ट कर देंगे हम? इनएक्टिव या फिर लेस एक्टिव फॉर्म में हम उसको कन्वर्ट कर देंगे। इसके एग्जाम्पल्स क्या क्या है हमारे? इसके एग्जाम्पल्स है morphine, chloramphenicol. Okay, and next है हमारा क्या? एक्टिव मेटाबोलाइट से क्या बनाए? एक्टिव ड्रग। ठीक है, active metabolite from active drug. Active form में वो पहले से है और उसको क्या कर रहे हैं हम? और ज़्यादा एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट कर रहे हैं। कि जैसे बहुत सारे ड्रग्स को क्या पाया जाता है कि partially converted to one और मोर एक्टिव मेटाबोलाइट, मतलब वो पहले से किस फॉर्म में है? एक्टिव फॉर्म में है, और उसको क्या कर रहे हैं? मोर एक्टिव फॉर्म में, मोर एक्टिव मेटाबोलाइट में उसको हम कन्वर्ट कर रहे हैं। ये जो इफेक्ट्स हमें देखते हैं तो फिर जो हमारा ड्रग का इफेक्ट होगा वो कैसा होगा? सम। किसका सम होगा? सम का मतलब जोड़। किसका सम होगा? पेरेंट ड्रग का जो इफेक्ट आएगा प्लस उसके जो एक्टिव मेटाबोलाइट हुए हैं उनका भी सम, जो एक्शन दिखाएगा वो दिखाएगा हमारा active metabolite. Okay, and next one है क्या हमारा? एक्टिवेशन ऑफ इनएक्टिव ड्रग। यानी इनएक्टिव ड्रग है, पहले से इनएक्टिव है फॉर्म में, तो फिर उसको किस फॉर्म में कन्वर्ट कर देंगे? ये कहाँ होगा? हमारे बॉडी के अंदर होगा कि जो इनएक्टिव फॉर्म है ड्रग का जो इनएक्टिव फॉर्म है ड्रग का उसको किस फॉर्म में करेंगे, एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे या फिर मोर एक्टिव मेटाबोलाइट में कन्वर्ट करेंगे। तो ये जो प्रोसेस होता है और इस तरह का जो ड्रग होता है इसको हम बोलते हैं क्या, प्रो ड्रग। ओके, तो प्रो ड्रग की कुछ एडवांटेजेस भी होती हैं। सबसे पहले समझते हैं प्रो ड्रग क्या होता है कि जैसे कोई ड्रग हमारा इनएक्टिव फॉर्म में है तो वो ड्रग हमारे बॉडी के अंदर क्या हो जाएगा, मोर एक्टिव मेटाबोलाइट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है, या फिर मोर एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। इनएक्टिव से क्या हो जाएगा, एक्टिव, ठीक है। इसके कुछ एडवांटेजेस होते हैं, वो क्या क्या है कि प्रो ड्रग क्या है, मोर स्टेबल है, उसकी बेटर बायो अवेलेबिलिटी आती है। बायो अवेलेबिलिटी मतलब क्या होता है, किस रेट से ड्रग हमारे ब्लड में पहुँच रहा है, ठीक है, किस रेट से ड्रग हमारे ब्लड में पहुँच रहा है, तो उसकी क्या हो जाती है, प्रो ड्रग की बायो अवेलेबिलिटी अच्छी हो जाती है, क्योंकि इनएक्टिव फॉर्म से एक्टिव फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। और इससे क्या होता है, प्रो ड्रग के साइड इफेक्ट्स कम आते हैं एंड उससे हमारे ब्लड में टॉक्सिसिटी कम क्रिएट होती है, टॉक्सिसिटी कम क्रिएट होती है। अब देखते हैं कौन कौन से ड्रग्स के एक्टिव फॉर्म से प्रो ड्रग हमें बना सकते हैं। जैसे डोपामीन है, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है, कि डोपामीन है वो एक्टिव फॉर्म में है, उसका प्रो ड्रग क्या है, लेवाडोपा। एंड इसका एक और एग्जाम्पल ले लो, एपिनेफ्रिन। एपिनेफ्रिन का प्रो ड्रग क्या है, डेपीफ्रिन, ठीक है। दो एग्जाम्पल्स बहुत है, ठीक है। और देखते हैं हमारा क्या, एक्टिव ड्रग पहले से था, सेकेंड स्टेप में क्या था हमारा, सेकेंड स्टेप में था activation of active metabolite from active drug, मतलब एक्टिव फॉर्म में पहले से था, उसका क्या बन जा रहा था, मोर एक्टिव मेटाबोलाइट में आ जा रहा था, है ना। तो फिर इसमें क्या है हमारा पहला एग्जाम्पल क्या, फिनासिथीन, उसका एक्टिव मेटाबोलाइट क्या है, पैरासीटामोल, मतलब ये ज़्यादा इफेक्टिव है, ठीक है। इसमें यही था ना कि मोर एक्टिव फॉर्म में आ जा रहा था, तो फिर उसका जो एक्शन है वो क्या हो रहा था, सम ऑफ क्या, पेरेंट ड्रग। यानी सपोज हम एग्जांपल ले रहे हैं क्या, पैरासीटामोल का, तो पैरासीटामोल का पेरेंट ड्रग क्या है, हमारा पेरेंट ड्रग है फिनासेटीन। फिनासेटीन का भी एक्शन प्लस उसका एक्टिव मेटाबोलाइट का भी एक्शन वो दिखाता है हमारा ये ड्रग। तो फिर हमारा कुछ ड्रग जो है एक्टिव फॉर्म से एक्टिव मेटाबोलाइट बनाते हैं। एंड नेक्स्ट अगर हम इसका एक दूसरा एग्जांपल रखें तो डिजिटॉक्सिन। डिजिटॉक्सिन हम हार्ट के केस में यूज़ करते हैं, कार्डियक, कार्डियक डिजीज़ के केसेस में हम लोग डिजिटॉक्सिन यूज़ करते हैं। तो फिर उसका प्रोडक्ट क्या है हमारा, डिजीऑक्सिन। ओके, तो ये था हमारा metabolism पे। तो फिर अगला हम क्या करेंगे कि कौन-कौन से रिएक्शंस होते हैं बायो ट्रांसफॉर्मेशंस के। रिएक्शंस क्या है हमारा, पहला क्या phase 1, दूसरा है क्या अपना phase 2। phase 1 का दूसरा नाम क्या है, phase 1 का दूसरा नाम है आपको नॉन सिंथेटिक रिएक्शन और फेज टू का क्या है, सिंथेटिक, सिंथेटिक रिएक्शन, ठीक है। तो फिर इसमें जो phase 1 रिएक्शन है इसका जो मेटाबोलाइट होगा वो या तो एक्टिव फॉर्म में भी पाया जा सकता है या तो इनएक्टिव फॉर्म में भी पाया जा सकता है। बट ये जो फेज 2 है यहाँ पर जो मेटाबोलाइट है वो मोस्टली क्या पाया जाता है, इनएक्टिव फॉर्म में। हमने पता किया कि एक्टिव फॉर्म क्या होता है और इनएक्टिव फॉर्म क्या होता है। एंड अब देखते हैं कि phase 1 रिएक्शंस में डिटेल में। तो phase 1 रिएक्शंस को कुछ पार्ट्स में बांटा गया है। इसमें आता है हमारा phase 1 में कुछ पार्ट्स में बांटा गया। इसमें है हमारा पहला ऑक्सीडेशन। तो ऑक्सीडेशन का मतलब वही है कि अगर हम इसमें क्या करेंगे, एडिशन करें किसका, एडिशन करें किसका, ऑक्सीजन का, या फिर नेगेटिवली क्या चार्ज रेडिकल का ऑक्सीडेशन एडिशन, या नेगेटिव चार्ज रेडिकल का एडिशन, या फिर अगर हम उसमें क्या करेंगे, रिमूव करें किसको, रिमूव करें हाइड्रोजन आयन को, ठीक है, या फिर पॉजिटिव चार्ज रेडिकल को हम लोग क्या करें, रिमूव करें, तो फिर वो होता है हमारा ऑक्सीडेशन। इसमें इतना लिखोगे आप बहुत है, ठीक है। और ऑक्सीडेशन रिएक्शन है ये जो है वो हमारा most important drug metabolising reaction होता है। तो आप लोग में से कुछ लोग पूछ रहे थे नोट्स के बारे में, तो फिर मैं अभी साथ-साथ में नोट्स भी बना रहा हूँ, आपको पढ़ा भी रहा हूँ, ओके। तो ये जो क्या है हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट ड्रग का जो मेटाबोलाइजेशन होता है उसका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रिएक्शन हमारा ऑक्सीडेशन का है। एंड आप लोग साथ-साथ में नोट्स बनाओगे तो आपको ज़्यादा समझ में भी आएगा, ठीक है। ये था हमारा phase 1 का पहला रिएक्शन, नॉन सिंथेटिक का पहला रिएक्शन। एंड दूसरा रिएक्शन क्या है अपना, दूसरा रिएक्शन है रिडक्शन। बस ऑक्सीडेशन का उल्टा कर दो कि इसमें क्या कर रहे हैं हम लोग, रिडक्शन में रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन या फिर नेगेटिव चार्ज रेडिकल, बस सेम उल्टा ही करना है, इसीलिए इसको साथ में रखा गया ऑक्सीडेशन और रिडक्शन को। या फिर रिमूवल की जगह क्या लगा दो आप, एडिशन, एडिशन किसका, हाइड्रोजन का या फिर पॉजिटिव चार्ज रेडिकल का, ठीक है। और फिर इसका क्या है हमारा कि जो हमारा एंजाइम का वर्किंग होता है वो बिल्कुल अपोजिट डायरेक्शन में होता है, वैसे ही जैसे ऑक्सीजन का रिमूवल हो गया या हाइड्रोजन का एडिशन हो गया। ड्रग्स जो है वो हमारे रिड्यूस, रिड्यूस्ड होते हैं, वो कौन-कौन से हैं, रिडक्शन से जो हमारे ड्रग्स हमारा metabolism होता है उन ड्रग्स का एग्जाम्पल है क्लोरम फेनिकॉल या हेलोथीन। एक भी एग्जांपल याद रखोगे तो बहुत है, इनफ है। एंड अगला है क्या अपना हाइड्रोलाइसिस। तो हाइड्रोलिसिस से आप क्या समझते हो कि एडिशन हो रहा है किसका, water का, है ना, या फिर क्लीवेज हो रहा है किसी बा, किसी बॉन्ड का, ठीक है, किससे, water के वजह से, है ना। कि जैसे देखो हाइड्रोलाइसिस, इसमें क्या हो रहा है अपना क्लीवेज हो रहा है किसका, ड्रग का, मॉलिक्यूल का। क्यों, क्योंकि हमारा water एडिशन हो रहा है, है ना। तो जैसे ईस्टर है, ईस्टर एक ड्रग मॉलिक्यूल है, उसमें हम क्या कर रहे हैं, water ऐड कर रहे हैं, ठीक है। तो फिर वो क्या हो रहा है, टूट रहा है एसिड में और अल्कोहल के फॉर्म में, ठीक है। तो फिर जो ईस्टर है वो क्या हो रहा है, टूट रहा है एसिड और अल्कोहल में, ठीक है। तो ये था हमारा हाइड्रोलाइसिस की मतलब क्या हो रहा है, क्लीवेज हो रहा है। क्यों, हाइड्रोजन, अ, water के एडिशन से, अगर हम water का एडिशन करें किसी भी ड्रग में तो ड्रग का क्या हो जा रहा था, क्लीवेज हो जा रहा था। तो ये था हमारा हाइड्रोलाइसिस। और हाइड्रोलाइसिस बेसिकली आपको होता कहाँ है, हाइड्रोलाइसिस आपको होता है लीवर में, इंटेस्टाइन में, प्लाज्मा में और भी कुछ टिश्यूज में। अब इसमें कौन-कौन से ड्रग्स हैं जो हाइड्रोलाइज हो जाते हैं, एग्जाम्पल है उसके क्या, oxytocin. Okay, and next reaction है अपना साइक्लाइजेशन। साइक्लाइजेशन में क्या हो रहा है कि जो हमारा एलिफेटिक चेन कार्बन एटम्स है, for example aliphatic chain carbon atoms है, उनको क्या कर रहे थे हम, साइकिल बना दे रहे थे, साइक्लो अल्केन, साइक्लो अरीन। ओके, तो इसमें क्या हो रहा है, हमारा फॉर्मेशन हो रहा है किसका, रिंग स्ट्रक्चर का, ठीक है। मतलब अल्केन मॉलिक्यूल को किसमें बना दे रहे हैं हम, अ, साइक्लो में, ठीक है। स्ट्रेट, स्ट्रेट कार्बन चेन से हम लोग उसको साइक्लो मॉलिक्यूल बना दे रहे हैं। फॉर्मेशन ऑफ रिंग का structure from straight chain compound, यानी एलिफेटिक कंपाउंड से एरोमेटिक, ठीक है, चेन कंपाउंड, यानी क्या है हमारा एलिफेटिक कंपाउंड जो होते हैं उसको किसमें कर दे रहे हैं हम, एरोमेटिक। इसमें कौन सा ड्रग होता है, एग्जाम्पल है ड्रग का हमारा प्रोगुआनिल। इसमें आपको अभी भी अगर समझ में नहीं आया तो जैसे आप एग्जाम्पल ले लो प्रोपीन का, C H three, C H two, C H three, ये क्या है, एलिफेटिक रिंग में है, एलिफेटिक चेन है, है ना। इसको आप लोग क्या बना दो, रिंग में, सी C C H two H two H two, okay. ये क्या हो गया, एलिफेटिक से एरोमेटिक। तो ये था हमारा साइक्लाइजेशन। एंड नेक्स्ट है हमारा क्या, डीसाइक्लाइजेशन। तो बस उसी का उल्टा होगा डीसाइक्लाइजेशन में। डीसाइक्लाई, इसका कलर चेंज कर देते हैं। तो इसमें क्या हो रहा है कि जो हमारा रिंग फॉर्म हुआ, रिंग जो फॉर्म हुआ उसको क्या कर देंगे हम लोग, ओपन कर देंगे। रिंग जैसे फॉर्म हुआ उसको फिर से वापस से क्या करेंगे, खोल देंगे, ठीक है। एग्जाम्पल इसका क्या था अपना, बार्बिचुरेट। हर metabolism का जो रिएक्शन है उसका जो एग्जाम्पल है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अगर एग्जाम्पल ही बस लिख के आ जाओगे कि डिसाइक्लाइजेशन में क्या होता है कि बार्बिचुरेट इसका एग्जाम्पल है, तो फिर इसमें भी आपको एक एक नंबर वो दे सकते हैं, ठीक है। जैसे पांच रिएक्शंस आए नॉन सिंथेटिक के, उसमें आपको एग्जाम्पल याद रखना ज़रूरी है। डीसाइक्लाइजेशन में क्या हो रहा था, हमारा रिंग कंपाउंड था वो किसमें, स्ट्रेट चेन में कन्वर्ट हो जा रहा था। एंड नेक्स्ट रिएक्शन है हमारा वो क्या है, सिंथेटिक रिएक्शन, यानी फेज टू के रिएक्शंस। तो सिंथेटिक रिएक्शंस में देखते हैं क्या होता है। सिंथेटिक रिएक्शंस, सिंथेटिक में आपका आता है पहला क्या, ग्लूकुरोनाइड कंजुगेशन। तो ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन का क्या होता है कि वैसे कंपाउंड जिनमें हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो या कार्बोक्सिलिक ग्रुप हो वो कंजुगेट हो जाते हैं किसके साथ, वो कंजुगेट हो जाते हैं ग्लूकुरोनिक एसिड के साथ, ठीक है। तो वैसे कंपाउंड जिनमें क्या हो, हाइड्रोक्सिल ग्रुप हो या कार्बोक्सिलिक एसिड हो, ठीक है, वो क्या हो जाएंगे, कंजुगेट हो जाएंगे। कंजुगेट का मतलब जुड़ना, जुड़ जाएंगे, ठीक है। वो किससे जुड़ जाएंगे, हमारे ग्लूकुरोनिक एसिड के साथ जुड़ जाएंगे, जो कि किससे डिराइव है, glucuronic acid. Glucuronic acid derive है हमारे ग्लूकोज से, ठीक है। अब देखते हैं ग्लूकुरोनिक कंजुगेशन का एग्जाम्पल, इसका कौन कौन से ड्रग हमारे ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन शो करते हैं, तो वो है हमारे क्लोरम फेनिकॉल, ओके। तो बहुत आसान था ये, है ना। ग्लूकोरोनाइड कंजुगेशन यानी हाइड्रोक्सिल ग्रुप या कार्बोक्सिलिक एसिड ग्रुप कंजुगेट हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे किसके साथ, ग्लूकोरोनिक एसिड के साथ। और ये जो ग्लूकोरोनिक एसिड है वो कहाँ से डिराइव्ड है, ग्लूकोज से डिराइव्ड है। इसका एग्जाम्पल है क्या अपना, क्लोरमफेनिकॉल, ठीक है। तो जो ड्रग ग्लूकोरोनाइज्ड है वो हमारे बाइल के फॉर्म में एक्सक्रीट आउट होते हैं, ठीक है। वो क्या होता है कि ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप अगर इतना भी लिख के आ जाओगे तो इनफ है, ठीक है। तो अगला है अपना क्या, एसिटाइलेशन।
एसिटाइलेशन में क्या होता है कि वैसे कंपाउंड जिनमें कि अमाइनो ग्रुप हो, अमाइनो NH2 या हाइड्राजीन N3H, ये सारे ग्रुप्स हो, वो अगर कंजुगेट हो जाएं किन के साथ, एसिटाइल को एंजाइम ए के साथ, ठीक है, वो अगर इसके साथ कंजुगेट हो जाए तो फिर उसको क्या कहते हैं हम, एसिटाइलेशन रिएक्शन। यानी वैसे कंपाउंड जिनमें अमाइनो ग्रुप हो या हाइड्राजीन ग्रुप हो वो कंजुगेट हो जाए किसके हेल्प से, acetyl coenzyme A. Acetyl coenzyme A के बारे में आपने बायोकेमिस्ट्री में पढ़ा होगा सेकेंड सेम में। तो फिर वैसे ड्रग्स को हम क्या कहते हैं, एसिटाइलेशन। वैसे रिएक्शन को क्या कहते हैं हम, एसिटाइलेशन। और कौन-कौन से ड्रग्स एसिटाइल रिएक्शन शो करते हैं उनका एग्जाम्पल है आपको sulphonamide. Okay, and next reaction है क्या अपना, मिथाइलेशन रिएक्शन। इसका आपको नाम से ही पता चल रहा होगा, कलर चेंज। मिथाइलेशन रिएक्शन में क्या हो रहा है हमारा कि जैसे अमाइंस NH2 या फेनॉल्स, अमाइंस या फेनॉल्स वो क्या हो जाएंगे, मिथाइलेटेड हो जाएंगे, यानी उसमें क्या हो जाएगा, मिथाइल डोनर कोई मिथाइल ग्रुप जा करके जुड़ जाएगा, ठीक है। एग्जाम्पल क्या आ गया अपना, मीथियोनिन और सिस्टीन। तो मिथाइलेशन में क्या हो रहा था, मिथाइल ग्रुप आकर के इसमें जुड़ गया और फिर ये क्या करते हैं, मिथाइल डोनर्स की तरह काम करते हैं। इसका एग्जाम्पल है क्या अपना, एड्रीनलिन, हिस्टामिन या निकोटीनिक एसिड। ओके, तो मिथाइलेशन रिएक्शन में क्या होता है, अमाइन ग्रुप या फिर, अ, फेनॉल में अगर हमारा क्या हो जाएगा, मिथाइलेटेड हो जाएगा, ठीक है, इनको हम लोग मिथाइलेटेड कर सकते हैं और फिर बन जाएगा क्या अपना, मिथियोनिन और सिस्टीन, और फिर ये क्या हो गया, मिथाइल डोनर्स हैं, ठीक है, तो फिर वो मिथाइल को डोनेट करेंगे। इसका एग्जांपल कौन कौन से ड्रग्स जो मिथाइलेशन रिएक्शन दिखाते हैं, एड्रीनलिन, हिस्टामिन, निकोटिनिक एसिड। अगला रिएक्शन है क्या अपना, सल्फेट कंजुगेशन। सल्फेट कंजुगेशन मतलब क्या, सल्फोकाइनेज या फिर, अ, सल्फेट से ही जुड़ा हुआ है, है ना। तो चलिए देखते हैं सल्फेट इसमें क्या होता है कि जो हमारे फिनोलिक कंपाउंड्स होते हैं, फिनोलिक कंपाउंड, ठीक है, या स्टेरॉइड्स जो होते हैं वो सल्फेटेड हो जाते हैं। किससे? सल्फेटेड हो जाते हैं सल्फोकाइनेज से। तो यही होता है हमारा सल्फेट कॉन्जुगेशन। तो जो हमारे अल्कोहल्स या आई मीन सॉरी हमारे जो फेनॉल ग्रुप्स होते हैं या स्टेरॉइड्स होते हैं वो सल्फेटेड हो जाते हैं किससे? सल्फोकाइनेज से। आप अगर इसको रिएक्शन बना के देखोगे ना तो आपको बड़ा आसान लगेगा, ऐसे पढ़ने में आपको बहुत कॉम्प्लेक्स लगेगा। तो हमारे क्या फिनॉल से या फिर स्टेरॉइड से वो क्या होते हैं, सल्फेटेड हो जाते हैं किससे? सल्फोकाइनेज से। यही है हमारा सल्फेट रिएक्शन, सब कुछ सल्फा सल्फा। ओके, इसमें क्या है एग्जाम्पल? इसमें भी वही एग्जाम्पल है। मोस्ट ऑफ द ड्रग का एग्जाम्पल क्लोरमफेनिकॉल है। मतलब अगर आप कुछ भूल भी रहे हो, ड्रग का नाम याद नहीं भी आ रहा है तो तुक्का मार सकते हो क्लोरोफॉर्म, यानी बहुत सारे सारे ही ऑलमोस्ट में हमारे क्लोरमफेनिकॉल देखा जा रहा है। ओके, सल्फेट कॉन्जुगेशन हो गया। एंड अगला है क्या अपना ग्लाइसिन कंजुगेशन। तो ग्लाइसिन कंजुगेशन में क्या होता है, सैलिसाइलेट्स और बाकी के ड्रग जिनमें कि क्या होगा हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप होगा, ठीक है, सैलिसाइलेट्स या फिर कुछ और भी ड्रग जिसमें कौन सा ग्रुप होगा, कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप होगा, वो कंजुगेट हो जाएंगे, मतलब जुड़ जाएंगे किसके साथ, ग्लाइसिन के साथ। यही है हमारा इजी है रिएक्शन बिल्कुल। क्या कि सैलिसाइलेट या फिर कोई अदर ड्रग जिसमें कि क्या होगा हमारा कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप प्रेजेंट होगा, वो क्या होगा, कंजुगेटेड हो जाएगा, ठीक है, मतलब जुड़ जाएगा किसके साथ, ग्लाइसिन के साथ, ठीक है। ग्लाइसिन कंजुगेशन यही है। ग्लाइसिन का क्या हो रहा है, कंजुगेशन हो रहा है, मतलब ग्लाइसिन जुड़ रहा है किसके साथ, सैलिसाइलेट या फिर कोई अदर ड्रग का ग्रुप है जिसमें कि क्या प्रेजेंट है, कार्बोक्सिलिक एसिड का ग्रुप। ओके, तो नेक्स्ट रिएक्शन है अपना ग्लूटाथियोन कंजुगेशन। तो ग्लूटाथियोन कंजुगेशन में क्या होता है कि आपको एक मरकैप्चुरेट का फॉर्मेशन होता है, मरकैप्चुरेट। तो मरकैप्चुरेट पहले समझते हैं क्या होता है कि मरकैप्चुरेट एक साल्ट है किसका, मरकैप्टेन का, ठीक है। तो फिर इसमें देखते हैं इस रिएक्शन में, इस कंजुगेशन में ग्लूटाथियोन के क्या होता है। फॉर एग्जाम्पल कभी-कभी कोई एक ड्रग होता है तो उस ड्रग्स के metabolism के बाद वो ड्रग क्या बन जाता है, हाईली रिएक्टिव।
या फिर वो ड्रग में क्या हो जाता है, कुछ इंटरमीडिएट्स का फॉर्मेशन होता है। इंटरमीडिएट्स कौन से, इपोक्साइड इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन होता है। तो फिर अगर ये सारे चीज़ें जो हाईली रिएक्टिव ड्रग है या फिर अगर इंटरमीडिएट्स का फॉर्मेशन हो रहा है, ये सारी चीज़ें अगर हमारे ब्लड में रह जाएंगी तो फिर उससे क्या होगा, हमारे ब्लड में टॉक्सिसिटी हो सकता है। तो इसी वजह से क्या करता है कि ग्लूटाथियोन कंजुगेशन में कि जो हाईली रिएक्टिव क्विनीन होता है, क्विनीन एक ड्रग है, उसको क्या कर देता है, इनएक्टिवेशन कर देता है, या फिर इंटरमीडिएट का जो फॉर्मेशन होता है उसको भी क्या कर देता है, इनएक्टिवेट कर देता है। तो यही होता है हमारे ग्लूटाथियोन कंजुगेशन में कि जो हमारे हाईली रिएक्टिव क्विनीन होते हैं या फिर इंटरमीडिएट का जो इपोक्साइड का फॉर्मेशन होता है, इसको क्या कर देता है, इनएक्टिवेट कर देता है। अगर ग्लूटाथियोन कंजुगेशन हमारा नहीं चल पाएगा, नहीं काम करेगा, तो क्या हो जाएगा, हमारा बॉडी में लार्ज अमाउंट किसका, लार्ज अमाउंट ऑफ कुछ ड्रग्स का हमारे बॉडी में प्रेजेंट हो जाएगा, लार्ज अमाउंट हो जाएगा हमारे ब्लड में कुछ ड्रग्स का। एग्जाम्पल क्या है हमारा, पैरासीटामोल ही अगर हम लेते हैं तो उसमें क्या होगा कि अगर हमारे ब्लड में लार्ज अमाउंट ऑफ हमारे हाईली रिएक्टिव सब्सटेंसेस या फिर इंटरमीडिएट प्रोड्यूसेस होंगे तो ग्लूटाथियोन का सप्लाई हमारे ब्लड में कम जाएगा। कि अगर इसका शॉर्टेज होगा, इसमें अगर ग्लूटाथियोन कंजुगेशन में शॉर्टेज होगा तो फिर हमारे बॉडी में क्या हो जाएंगे, टॉक्सिक एडक्ट्स का फॉर्मेशन होगा। टॉक्सिक एडक्ट्स मतलब, एडक्ट्स मतलब हमारे ब्लड में क्या होने लगेंगे, जमा होने लगेंगे, ठीक है। उससे क्या होगा, हमारे टिश्यू के कॉन्स्टिट्यूएंट में हमारे ड्रग जो है वो क्या होंगे, टॉक्सिसिटी कॉज करेंगे, और उससे क्या होगा, टिश्यू का डैमेज हो जाएगा, उससे हो जाएगा अपना टिश्यू का डैमेज। तो ग्लूटाथियोन सप्लाई अगर कम जाएगा हमारे बॉडी में क्या होने लगेगा, टॉक्सिक एडक्ट्स का फॉर्मेशन होने लगेगा, एंड उससे क्या होगा, टिश्यू में ये जमा होने लगेगा, टिश्यू में क्या हो जाएगा, टॉक्सिक एडक्ट्स जमा होने लगेंगे, और उससे क्या हो जाएगा, हमारे टिश्यू में डैमेज हो जाएगा, टिश्यू की क्या हो सकती है, नेक्रोसिस हो सकती है। तो ग्लूटाथियोन कंजुगेशन एक बार फिर से कर लेते हैं कि मरकैप्चुरेट का फॉर्मेशन होता है, है ना, कि जैसे मरकैप्चुरेट क्या है, सॉल्ट ऑफ मरकैप्टेन। तो कुछ ड्रग्स क्या होते हैं कि उनका जो, अ, मेटाबोलाइजेशन के बाद हाईली रिएक्टिव क्विनीन का फॉर्मेशन होता है या फिर इंटरमीडिएट एपोक्साइड्स का फॉर्मेशन होता है, तो फिर उससे क्या होता है, हमारे ब्लड में टॉक्सिसिटी का होता है। तो इस कंजुगेशन में क्या होता है कि इनएक्टिवेशन होता है किसका, हाईली रिएक्टिव क्विनीन का या फिर इंटरमीडिएट्स का। तो लार्ज अमाउंट ऑफ कुछ ड्रग्स के वजह से अगर हमारे ब्लड में कुछ ड्रग का लार्ज अमाउंट होने लगेगा, जैसे कि पैरासीटामोल हम लोग कंज्यूम करते हैं, तो फिर उससे क्या होगा, ग्लूटाथियोन की सप्लाई अगर कम होने लगेगी तो टॉक्सिक एडक्ट्स का फॉर्मेशन होगा, जिससे कि टिश्यू में हमारा एडक्ट्स क्या होने लगेगा, जमा होने लगेगा, उससे टिश्यू डैमेज हो जाएगा। तो ये था हमारा ग्लूटाथियोन का कंजुगेशन। एंड नेक्स्ट हम पढ़ेंगे राइबोन्यूक्लियोसाइड या न्यूक्लियोटाइड का सिंथेसिस।
तो उसमें क्या होता है कि राइबो न्यूक्लियोसाइड या न्यूक्लियोटाइड सिंथेसिस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है किसके लिए, एक्टिवेशन के लिए। किस चीज़ के एक्टिवेशन के लिए, प्यूरीन के एक्टिवेशन के लिए या पिरिडीन के एक्टिवेशन के लिए। किसमें, हमारे एंटी मेटाबोलाइट्स में, जो कि किसमें यूज होते हैं ये प्यूरिन, प्यूरीन और पिरिमिडीन हमारे कीमोथेरेपी में। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं इन सारे पॉइंट्स का मतलब कि प्यूरीन क्या है हमारा, प्यूरीन मतलब जो प्योर है, एट जी, ठीक है, ए जी एग मार्क का जो साइन होता है, ठीक है। ए फॉर क्या, A adenosine, adenine, G for guanine and pyrimidine क्या है हमारे, टी सी थाइमिन एंड ये हुआ सी अपना साइटोसिन। तो इनके एक्टिवेशन के लिए राइबोन्यूक्लियोसाइड या न्यूक्लियोटाइड का सिंथेसिस प्रोसेस होता है हमारा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, प्यूरिन का एक्टिवेशन या पिरिमिडिन का एक्टिवेशन, और ये सब एक्टिवेशन क्यों किया जाता है, कीमोथेरेपी के केस में। मतलब कीमोथेरेपी में क्या होता है, एक थेरेपी है जो कि कैंसर पेशेंट्स को दिया जाता है उसके ट्रीटमेंट के लिए, ओके। तो बहुत सारे ड्रग्स जो होते हैं वो मेटाबोलाइज हो जाते हैं बहुत सारे पाथवेज से, तो उसी वजह से बहुत तरह के मेटाबोलाइज, मेटाबोलाइट्स प्रोड्यूस होते हैं एक ही ड्रग के। फॉर एग्जाम्पल हमारा जो अल्कोहल है वो किस एंजाइम से एक्टिवेट होता है, एक्टिवेशन इसमें हो रहा है, है ना, वो किस एंजाइम से एक्टिवेट होता है, डी हाइड्रोजिनेज एंजाइम से हमारा अल्कोहल का क्या होता है, एक्टिवेशन होता है और वो अपना असर दिखाता है। और वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल ले लेंगे क्या हमारा, एड्रेनलिन। एड्रेनलिन किस एंजाइम से हमारा एक्टिवेट होता है, मोनोअमाइन ऑक्सीडेज। तो ये था हमारा, अ, राइबोन्यूक्लियस और न्यूक्लियोटाइड का सिंथेसिस। एंड नेक्स्ट हम करेंगे माइक्रोसोमल एंड नॉन माइक्रोसोमल।